नमस्कार श्वागाते हैं आमारी रेसिपी पे आज हम बनाएंगे मेथी के परणटे यह बहुत ही टेस्टी और बहुत अच्छे बनते हैं चलिए इसको हम बनाना शिरू कर लेते हैं तो मेथी को देखिए लिया के मैंने अच्छे से तोड़के अच्छे से इसको मैंने वोस कियाए अच्छे से वोस करने के बार मैं इसको अभी काटूंगे ये देखिए इस तरह मैंने मेथी को बारिक सा काट लिया है जितना बारिक काटेंगे उतना अच्छा होगा अभी हम इसको एक बर्तन में निकालेंगे जिसमें आने आटा बनाना है अभी मैं इसमें आटा बना रहे हूं तो मैं सारा मेथी को इसमें डालूंगी यह देखिए सारा मेथी जो है बिल्कुल रेडी हो गया है मैंने इसको काट के जिसमें आपने बनाना है उसमें आप डाल सकते और हम डालेंगे इसमें तील यह वाइट तील है इसमें तील डालेंगे तो सच मुझ बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि तील जो खाना अमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा है तो तील आमें जरूर खाना चाहिए और आप टेस्पून से भी कम थोड़ा सा चुटकी बार हम डालेंगे तो जिए परोटी खाते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा होता है अब इसमें हम डालेंगे नमक आपने स्वात की अनुसार डालना है जितना आटा और आपने जितना समान आपके पास है वह अनुसार आप डालें और इसमें डालेंगे हम हल्दी आप टीस्पून अब हम दालेंगे आठा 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 आपको जितने जाने के लिए आप रोटी परंटा या बना रहे उतना आठा लेना ineffective और आठा डालनेके बाद उफ़से डालेंगे थोड़ा सा दही डालेंगे तो बहुत नरम और बहुत ही अच्छे परणफे बनते दई जब बहुत जरूरी है अब आम इसको सब्सक्राइब करेंगे पहले कि इसमें जो आमने ड़ी डाला आई जा मेथी है मेथी में पानी होता है तो इसलिए पहले पानी नहीं डालेंगे फुरे को मिश करेंगे इस तरह अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे मैंने एक कप पानी लिया है देखिए कितना चाहिए इसको देख लेख लेते हैं कि ईए एकी और हमें अबेसो अबग्यास करे लोड़ाऊ हैंcak नहीं स्थिहूरां हो अड़ हो ऑचिए olmas act開始 बारना है अव्यास अबार मूशा कि अंजूा अगले झाया वपठ कब घचाना अटेंड़ाई भीघर कि यह देखिए आटा जो हैना बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत अच्छा लग रहा है मैंने एक कप से थोड़ा सा पानी लिया था इतना पानी बज गया है तो यह द्यान रखे जब भी आटा बनाए तो पानी थोड़ा-थोड़ा करके डाले नहीं तो फिर आपका आटा बिल्कुल गिला हो सकता है आपकी पराउठे बिल्कुल नहीं बनेंगे अब आट में लेंगे थोड़ा सा ओयल और इसके उपर से हम लगाएंगे और इसको थोड़ा सा इस तारा मलेंगे यह देखे कितना अच्छा आटा बन गया है अभी आम 2-3 मिनिट के लिए इसको ऐसे छोड़ देंगे फिर हम इसके पराउठे शेक लेंगे तो इधर मैंने ग्यास में तावा चड़ा दिया है इसको मैंने ग्यास को ओन कर दिया इसको गरम होने के लिए छोड़ देते है थोड़ा से देंगे पैडा इसको बिएक रखेवकल永 ग्यास अंधर लगाएंगे और राखे इसको रोल करेंगे और नल अभी इस में आप गी बटर कुछी दोड़ाज़ा अंतर से लगा सकते मैं तोम्हेनों प gratuitinkो मैंने अब गी आोल लगा दीते होड़ा थिरा मैंने डान अधर से फिर लगाएंगे आटा इसको डेल लेते इस तरफ परणथा बिल्कुल रेडी हो गया तो अभी हम इसको डालेंगे ताब आपे ताबा गरम हो गया है अभी हम डालेंगे इसने जो आपने बेल के रखे थे वह परणथे और घ्यास के थोड़ा सा तेज कर देंगे इसको अभी पलाथ लेते यह देखे एक तरफ से परणथा है ना पप गया है अभी हम इसमें लगाएंगे गी या बटर आप कुछ भी लगा सकते है जो आपको पसन है और आप लगाए या फिर ओल भी आप लगा सकते है और आपकी मार्वी इसको शेक लेते हैं आच्छे से दुस्रे परणचे आपके इसको शेकेंगे यह बिल्कुल पगे आए अभी आम इसको एक फिलेट में निकाल लेते हैं और दुसरा परणचा भी आम इसी तरह बना लेंगे यह देखे सारे परणचे बन गए इस तरह और यह बहुती स्वाप्ट और बहुती अच्छे यह खाने के लिए या आप चाय अचार के साथ लो या फिर आप ऐसे भी चाय के साथ खालो और बटर लेलो आमका अचार लेलो तो बहुती मज्य आएगा तो आप भी इस तरह बनाए तो मेरे रेशिपी को आप जरूर टराय करें अगर आपको अच्छा लागे तो लाइक, शेर, कॉमेट करना और प्लीज मेरे चाइनल को आप सस्क्राइब करना न भूले और साथ ने जो बेल आइकाने उसको प्रीज जरूर दबाए क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगी आप तक पहुंच जाएगा